मेट्रो स्टेशनों की तरफ अब भुसाबर डेलवे जंक्शन पर लेडीज वेंडर देंगी आपको खान पान की सिवा जिसके लिए चाहिए लेडीज वेंडर जिस किसी लेडीज को जॉब पाना है तो अभी संपर करें 8461096364 पर नदीन बागवान को रफीक भाई ने अपनी जान हतेली पर जिसको बोलते है जान हमारे जान का डाव लगा कर मेरा क्या होंगा यह नी लेकिन मैं उसकी जान बजा सबूंगा यह दिल में इंसानियत के प्रदिभावना जातकर उन्हेंने जो कल मदद किये यह एक बहुत बड़ा सराहानी कारे है नमस्कार आप देख लाए हैं BK Times News और मैं हूँ आपके साथ चबी दुसावल शेर के बार नमबर 15 के सामाजिक कारेकर तावा शेकर एंजियो के अध्यक्षी रफीक शेक आएदन नागरिकों के हित में कारेकर सुर्खियों में रहते हैं पर आज रफीक शेक के इस कारे से उनकी सरहना पूरे देश भर में हो रही है क्योंकि उन्होंने एक पीटे हुए यूवा की जान बचाई जहां पर लोग दूर खड़े कैमरे में एक व्यक्ति पर जान लेवा हमला हो रहा था उसका वीडियो बना रहे थे तो वहीं रफीक शेक ने अपनी हिम्मत दिखाते हुए उस यूवा को उन गुंदों से बचाया घटना 16 जुलाई शाम करीब सारे 6 बजे बुरहानपुर इच्छापुर हाईवे की है जहां एक यूवा कह रहा था कि मेरे छोटे बच्चे हैं कोई तो मुझे बचाओ मुझे जान से मत मारो रहम करो जब पाच बदमाश गिरगड़ा रहे कि यूवा को मार रहे थे तो उसे बचाने के लिए कोई आगे नहीं आया पर कहते हैं जाको राखे साईयां मार सके ना कोई ठीक उसी समय भुसावर के रफीक शेख बुरहानपुर से वापस आ रहे थे और उन्होंने अपनी जान की परवा किये बिना जानकारी के अनुसार इच्छापुर बुरहानपुर रोड पर बीच बचाव करके खून से लगपत व्यक्ती को बचाया बुरहानपुर इच्छापुर रोड पर पांच लोगों ने अनल भामने नाम के व्यक्ती को एक खेत में घेल लिया उससे पैसे लूट लिये और उसकी बाइक भी चुरा ली जब वे खेट के बारी इलाके में मार रहे थे वहां किसी तरह के चंगुल से भागने में सफल रहा और राजमार्ग पर पहुँच गया दबंगों ने उसे दोड़ा कर हाईवे पर पीटना शुरू कर दिया वहां से गुजर रहे वहां चालक दूर से घटना को देख रहे थे और वीडियो भी बना रहे थे हालाकि कोई बचाने के लिए आगे नहीं आया क्योंकि उन बदमाशों के हाथों में चाकू और अन्य हतिया थे इसी दोरान भुसावल के रहने वाले रफीक शेख अपने कॉलेज का काम निप्टाने के बाद बुरहानपूर से आ रहे थे रफीक शेख ने अपनी जान की परवा किये बगार बदमाशों के पास पहुंचे और यूवा को बदमाशों के चंगुल से छुड़वाया यह जानते हैं कि माजी नगर अध्यक्ष उमेश नेमाड़े ने क्या कहा रफीक शेख ने रानपूर रस्ते के पर एक व्यक्ति की जानबा है आज आपने उनका सत्कार किया क्या रहेंगे रफीक भाई एक सामाजिक कार्य करता है और एक भुसावल में भुसावल के लिए बहुत एक गर्व का विशे उन्होंने कल किये आज कल पूरे देश में हम देखेंगे तो हिंदू मुस्लिम को लेकर बहुत बड़ी राजनिती चलती है हिंदू के प्रती मुस्लिम लोग दिल में आकस रखते ऐसा हमें बताया जाता है लेकिन रफीक भाई ने कल भरानपूर आपते वक्त इच्छापूर के पास एक खेत में एक हिंदू भाई जिसका नाम अनिल कदम था इसको चारपास गुंडे मार रहे थे बलकी उन्हों ने उसको बहुत मारा हुआ था और जो मार रहे थे उनके हाथ में हात्यार थे चापूर तेज चुड़िया थी ऐसे करके उसको मार रहे थे जो आतमी को लग रहा था वो अनिल कदम लोगों को साहयता मंग रहा था लेकिन लोग उसका विडियो निकाल कर आगे चल रहे थे, कोई रुखने के लिए तयार नहीं था हमाई रफिक भाई ने वहाँ पे बहुत अपना अंदर जो इंसानियत है वो इंसानियत के कारण वहाँ रुख कर वो जो गुंडे लोग थे उनका सामना किये उनकी चाकुष शुर्यों को रुके और वो अनिल कदम को विचारे को उसको उसकी जान बचाई यह हिंदू मुस्लिम के लिए एकात्मता के लिए बहुत एक बड़ी मिसाल उन्होंने कल दी है क्या पता वो आदमी कोन था रफिक भाई वो उसको जानते भी नहीं थे लेकिन एक इंसान इंसान के प्रती मदद के लिए जाना चाहिए इस भावना को लेकर तुरंद वहार रुख गए रफिक भाई ने भी लोगों को भावान किया कि ये किसी का भाई है ये किसी का पिता है ये किसी का लड़का है कि यह एक इनसान है इसे हमें बचाना आए लोगों नों भी वहाँ आए और वो जो गुंडे थे उनमें के दो तिन गुंडे तो भाग गये लेकिन दो गुंडियों को पकड़ा दिये पुलिस को बुलाए पुलिस के हवाले उनको किये उनको अपने घर लोड आए यहां बहुत गर्व महसूस होत कर जान बचाने की कोशिश करता है लेकिन रफिग भाई ने अपनी जान हतेली पर जिसको बोलते है जान हमारे जान का डाव लगा कर मेरा क्या होंगा यह नी मैं उसकी जान बचा सबूंगा यह दिल में इंसानियत के प्रतिभावना जाकर उन्हें ने जो कर मदद किये यह बहुत बड़ा सराहानिय कार्य है और हमारे बुसावल के लिए इस बहुत बड़ा एक प्रावड फिल हमें होता है कि कोई जात नहीं, कोई बात नहीं, इंसान ही हमारी जात है, ऐसा काम रफीक भाई ने किया, हम उनके भविश्य के लिए बहुत कुछ उपकामनाय होने देते और भगवान अल्ला जो भी है उन्हें हमेशा बरकत दे, ऐसी बर्वान से राफन अगर पर We are the transitors in education, we are now in भुसावल आपके बच्चो को ज्वल भविश्य बनाने के लिए भुसावल शहर में सत्पोड़ा शिक्षन वा क्रामीन विकास सस्थाद्वारा संचालित मरहुमा हजजन शकीला बी अब्दोल वहीद देश बांड़े कॉन्मेंट हाई स्कूल सैमे इंग्लिश आर्ट्स कॉमर्स साइंस जूनियर कॉलेज भुसावल में नर्सरी से बारवी कक्षा तक एडमिशन शुरू है साथ ही किफायद भी नजीर अहमत पटेल इंग्लिश मीडियम कॉन्वेंट हाई स्कूल एंड आर्ट्स कॉमर्स साइंस जूनियर कॉलेज भुसावल में नर्सरी से कक्षा बारवी तक एडमिशन शुरू एवं विशेश बैज 8, 9, 10, 11, 12 के साथ फांडेशन कोर्स, NEET, JEE, सिविल सर्विसेज एंड एमच, CET बबता दें कि आपको बच्चों को उच्छ शिश्य के साथ स्मार्ट क्लास्रूम, कंप्यूटर रूम, डिजिटल लाइब्रेडी, लबुरेटरी, एंटरनेट, फसिलिटी पीने के लिए शुर्द जल, प्लेग्राउंड वा बच्चों पार्क, ग्रीन पार्क के करीब, विवेकानन्द स्कूल के पीछे, भुसावत, पिन कोट 425201, अधिक जानकारी कले संपक करें, 9271-392591, 9159-969786, email id bspateleducationalcampus at the rate gmail.com, website bspateleducationalcampus.com आपके सपनों का घर, अब आपके पचक में, आरके हाइट्स तू भी एच के फ्लैट्स एंड शॉप्स में, जिसमें आपको मिलेंगे, लुक्शूरियस फ्लैट्स एंड शॉप्स एंड डिट्सीशन विख लोक आपकी वाश्करं कम्ती फ्लैट्स, spacerous पार्किं प्रीड फैसलेटी फ्लैट्स प्रैपरिट्स झानेंग लिव प्तराप्टार लुज एर मैंतंननेंस तू अभी संपकर कने, साइट का पता गांडी नगर इंफालक नगर जुसावल डिलक्स पनीचर और अलेक्ट्रोनिक्स में आपको मिलेंगे कुशन सोफर सेट, बैडरूम सेट, कारपेट, चेर, डाइंग टेबल के साथ अलेक्ट्रोनिक्स में वाशिंग मशीन, फ्रिज वा अन्य प्रकार के घरिलू सामान, वा आपकी सुविधा के लिए फनीचर और अलेक्ट्रोनिक्स सामान पर 0% से फाइनन्स भी उपलब्द है, तो पता याद रखे, मुहम्मद अरी रोज, खड़का रोज, भुसावल, अलेक्ट्रोनिक्स सामान, वा आपकी सुविधा के लिए 0% से फाइनन्स भी उपलब्द है, तो पता याद रखे, मुहम्मद अली रोज, रजा तौवर चौक, भुसावल